प्रधानमंत्री के तीसरी बार प्रधानमंत्री पद के लिए चुने जाने को लेकर अयोध्या के रा, रामादल ट्रस्ट की तरफ से घोषणा की गई है कि अगर तीसरी बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनते हैं प्रधानमंत्री तो अयोध्या में विशालकाय गणेश मंदिर की स्थापना की जाएगी, जिसमें केदारनाथ के तर्ज पर स्वर्ण जड़ित शिवलिंग की स्थापना की जाएगी। बता दें कि ये भारत का पहला स्वर्ण शिवलिंग होगा जो अयोध्या में स्थापित होगा हो किया जाएगा। इतना ही नहीं, स्वर्ण शिवलिंग की तस्वीर और गणेश मंदिर की डिजाइन रामादल ट्रस्ट के अध्यक्ष की तरफ से रामलला के प्रधान पुजारी के माध्यम से रामलला को समर्पित करने का उद्देश्य दिया गया।
बहुत अद्भुत बात है। स्वर्ण का जो मन, ये शिव का लिंग स्थापित हो ऐसा कहीं नहीं है। हमने कई जगह दर्शन किया है और कई प्रसिद्ध मंदिर भी हैं, लेकिन शिवलिंग जो है वो है सोने का हो ऐसा नहीं, स्फटिक का तो है लेकिन सोने का नहीं है। ये एक अद्भुत मंदिर बनेगा, अद्भुत यह यह स्थापित होगा भगवान शिव के यह विग्रह, जो देख करके लोग यह प्रसन्न हो गए कि हाँ स्वर्ण मंदिर तो है, लेकिन स्वर्ण का जो यह प्रतिमा है, जो लिंग है, यह नहीं है। ऐसा जो कल्कि महाराज ने यह तय किया है, जो कह रहे हैं, सोच रहे हैं, वो बहुत ही अद्भुत है, आश्चर्यजनक है कि सोने का भगवान शंकर का शिवलिंग स्थापित होगा, जिसे दर्शन करने के लोग आएंगे और आने के बाद में दर्शन करके एक अद्भुत दृश्य दिखाई देगा। अयोध्या में जो अभी तक नहीं है, ये अद्वितीय मंदिर बनेगा, अद्वितीय शिवलिंग की स्थापना होगी।
ये श्री राम लला सरकार के मुख्य पुजारी जी का, का आशीर्वाद बीते दस वर्षों से हमें मिल रहा है और उसका प्रतिफल जिस रूप में मिल रहा है वो पूरे विश्व के सामने है, सिर चढ़ के बोल रहा है। समय समय पर हम अपने प्रधानमंत्री जी के लिए जब कुछ विशिष्ट दैवीय प्रेरणा से करने का आरंभ करते हैं तो उसके पहले श्री रामलला सरकार से अनुमति और उनको साक्षी मानकर उसके अच्छे परिणाम भी आए हैं और भविष्य में भी आते रहेंगे, प्रयास जारी है। प्रधानमंत्री के जन्म उत्सव पर दैवीय प्रेरणा से संकल्प लिया था कि प्रधानमंत्री भारत में धर्मनगरी अयोध्या में इतिहास में पहली स्वर्ण निर्मित शिवलिंग की स्थापना तीसरी बार प्रधानमंत्री बनकर चुने आने पर। पहले से गणेश मंदिर की है, लेकिन गणेश मंदिर में जो भगवान शिव होंगे वह स्वर्ण निर्मित शिवलिंग के होंगे।